अलो दोस्तों वेल्कम टू रिट्व सक्षिड आज हम बात करने वाले हैं नए विकन से आने वाली है इसका गया सिलक्षन प्रोसेस रहेगा उसके बार हम जानेंगे इसकी इलिजबिल्टी क्या रहेगी इसका सलेवस क्या रहेगा जो है सारा कुछ हम इस वीडियो में जानें सब्सक्राइब कर लें और आपको बता दें कि हमारे जो चैनल पर है हिस्ट्री और जोग्राफी की भी घटना चकर की सुरीद चल रही है तो आपने जो क्लासस नहीं देखें तो हमारे चैनल की प्लेयलिस्ट में जाकर जो है देख सकते हैं चलिए वीडियो स्टाट करते है तो इसमें जो सबसे पहले इसमें किते स्टेज होते हैं उसके बारे हम बात कर लेते हैं तो इसमें जो है चार स्टेज होते हैं पहला होता है आपका रेटेन एक्जाम यह जो होता है से बीटी होता है कंप्यूटर बेस्ट टेक्स्ट और जो आपका दूसरा होता है वह important dates के बारे में इसकी जो है online start date है तो वह 26 अप्रेल 2021 है इसके जो है form भरे जाएंगे और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी 30 अप्रेल 2021 और जो है इसका admit card जो है वह दस से पंदरा दिन में आ जाएगा चलिए अग्जाम से दस से पंदरा दिन पहले जो है आ जाएगा आगे हम बात कर लेते हैं इसकी जो एक्जाम डेट है वहाँ जब admit card आ जाएगा तभी बताई जाएगी अभी इसका पहले से कोई exam डेट नहीं दी गई है चलिए इसके आगे हम बात कर लेते हैं इसके जो है नंबर आव वेकंसी के बारे में तो इसमें जो है डबल एक जो वेकंसी है वह 500 हैं और जो SSR की है जो है सेनिर से कैंडरी रिक्रूइट इसके 2200 वेकंसी है और जो है इंने एमार के जो वेकंसी है वह चार सो है और टोटल जो वेकंसी रहती है वह आपका 31 s Return जो इसके आगे हम देख लेते हैं इसका जो है काटेग्री वाज जो है फीस क्या पड़ाईगी उसके बारे में इ इसके आगे हम जो देख लेते हैं eligibility के बारे में इसकी eligibility रहेगी उसमें आपका only male candidates who are not married can apply for this exam यानि आपको जो है आप married नहीं होने चाहिए आपकी साधी नहीं होनी चाहिए आप जो है male candidates apply कर सकते हैं इसमें female candidates जो है वो नहीं apply कर सकती है और जो double-a है double-a के लिए candidates who wish to apply for artificial apprentice artificial apprentice तो must have qualified and plus to examination with 60% marks यानि आपके पास जो है 12 में 60% marks से आप पास होने चाहिए और आपके पास math and physics with at least one of these subjects chemistry biology computer chemistry science या फिर आपके पास physics math chemistry होनी चाहिए या फिर आपके पास जो है बायो physics और math होनी चाहिए तापका जो इसमें से तीनों में से जो है आपके पास एक subject होना चाहिए चलिए इसके आगे देख लेते हैं SSR के बारे में जिसमें जो SSR का रहेगा वा रहेगा the candidates who wish to apply for artificial assistant or must have qualified and placed to examinations और आपके पास जो MR का रहेगा उसके लिए भी class 10 थी चाहिए और SSR के लिए भी आपके पास 10 plus 2 होना चाहिए इसके लिए कोई जो है required percentage नहीं है इसकी जो है इसमें कोई percentage नहीं है आपके पास physics, math, chemistry, biology, computer इसमें से कोई भी subject हैं तो आप apply कर सकते हैं और इसके जो MR के लिए है वो high school ही मांग रहे हैं और जो है Canadian should be born between यानि age limit के बारे में बात कर लेते हैं तो इसके जो age limit रहेगी वो 01-2000 से 31 July 2003 के बीच में होनी चाहिए अगर जो इस date के अगर जो आप 2004 का जन्म है जो अगर जो आपका एक अगस्त 2004 का जन्म है तो आपके जो है date नहीं माने जाएगी और आपका अगर जो एक अगस्त 2000 से पहले का जन्म है तो इसमें जो है आप अपलाई नहीं कर सकते हैं चलिए इसके आगे हम देख लेते हैं पीफटी के बारे में इसका जो पीफटी रहेगा इसमें 16 से मिटर की रेस रहेगी वो रहेगी साथ मिनट में आपकी और इसक्व से लेवस रहेगा वह मैट्स इंग्लिस साइंस जनल नौलेज और इसके आपके जो है 100 अब्जेक्टिव टाइप्स कुस्टन्स पूछे जाएंगी और मैक्सिमम हंड़ेट मार्क्स के होते हैं और इसका जो टाइम रहता है वह 60 मिनट सी रहता है थैंक्स पर वाचंग और आपको वीडियो चलेगी हो तो लाइक करें कमेंट करें सेर करें सब्सक्राइब करें थेंक्यू